इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि हम लोग किस तरीके से Kali Linux Ko Virtual Box me install करेंगे, वो भी अपने विंडो के कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में। चाहे आप विंडो का कोई सा भी वर्जन यूज कर रहे हैं, आप Windows 7 यूज कर रहे हैं या फिर विंडो 8 या फिर विंडो 10 या फिर विंडो 11, किसी में भी आपका Kali Linux install हो जाएगा, वो भी Virtual Box में। तो अगर आपको नहीं पता है कि Kali Linux क्या है तो मैं आपको Kali Linux के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दे रहा हूँ। Kali Linux बेसिकली एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि हैकर्स के लिए या फिर cybersecurity वालों के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया है पेन टेस्टिंग के लिए, और जो भी आपको hacking सीखना है और cybersecurity के बारे में सीखना है वो सारे कुछ आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें सारे आपको टूल मिल जाएंगे जो भी hacking और cybersecurity के रिलेटेड आपको टूल का जरूरत पड़ेगा। तो Kali Linux Ko Virtual Box me install करने के लिए हमें यहाँ पे सबसे पहले दो काम करना होगा। सबसे पहला काम हमारा होगा कि हम लोग अपने कंप्यूटर में Virtual Box को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे, एंड उसके बाद जो दूसरा काम हमारा होगा, हम लोग Kali Linux का जो Virtual Box वाला आईएसओ इमेज है उसको डाउनलोड करेंगे एंड फिर उसको Virtual Box में रन करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Virtual Box को डाउनलोड करेंगे। तो Virtual Box को डाउनलोड करने के लिए हम लोग अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे कि मैंने अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन कर लिया है एंड यहाँ पे हम लोग लिख के सर्च करेंगे Virtual Box। तो जो मैं लिख के सर्च कर रहा हूँ वही सेम चीज आप लोग यहाँ पे लिख के सर्च कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने Virtual Box लिख लिया एंड यहाँ पे आप लोग इंटर बटन दबा देंगे सर्च करने के लिए। तो गाइज आप लोग यहाँ मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि जैसे मैंने Virtual Box लिख के सर्च किया तो जो Virtual Box की ऑफिशियल वेबसाइट थी H T T P S W W W dot virtual box dot O R G वो यहाँ पे आ गई एंड आपको यहाँ पे इसका फर्स्ट लिंक दिखेगा ओरेकल वीएम Virtual Box। तो आप लोग इसी ओरेकल वीएम Virtual Box पे क्लिक करके जो Virtual Box का ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आप लोग अपने कंप्यूटर में ओपन कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो Virtual Box का ऑफिशियल वेबसाइट है वो मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया है। एंड अब हमें क्या करना है कि जो Virtual Box का ऐप है हमें उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। तो Virtual Box को डाउनलोड करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में यहाँ पे डाउनलोड का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने डाउनलोड पे क्लिक किया तो जो Virtual Box का डाउनलोड पेज था वो ओपन हो गया। आप लोग यहाँ पे लिखा हुआ भी देख सकते हैं डाउनलोड Virtual Box, और नीचे आपको इसका वेरियस प्लेटफॉर्म दिख जाएगा। मतलब सबसे ऊपर में आपको दिख जाएगा Virtual Box for Window computer, फिर उसके नीचे आपको दिखेगा Virtual Box for Mac OS, मतलब कि जिनके पास एप्पल का कंप्यूटर है, एंड उसके नीचे आपको फिर दिख जाएगा Virtual Box ये लिनक्स कंप्यूटर वाले के लिए, सोलरिस वालों के लिए। तो बेसिकली आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं ये विंडो 11 का कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ, विंडो कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ। तो इस वजह से मैं क्या करूंगा कि यहाँ विंडो होस्ट पे क्लिक करूंगा। आप जो भी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, मतलब विंडो यूज कर रहे हैं तो यहाँ विंडो पे क्लिक करेंगे, अगर एप्पल का कंप्यूटर यूज कर रहे हैं तो यहाँ मैक ओएस पे क्लिक करेंगे, एंड लिनक्स यूज कर रहे हैं तो यहाँ लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन पे क्लिक करेंगे। तो मैं विंडो कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ तो इस वजह से मैं यहाँ विंडो होस्ट पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर ले रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने इसको यहाँ विंडो होस्ट पे क्लिक किया तो Virtual Box का डाउनलोडिंग था वो स्टार्ट हो गया। देखिए मैं यहाँ डाउनलोड आइकन पे क्लिक करता हूँ तो ये देख सकते हैं कि Virtual Box मेरे कंप्यूटर में डाउनलोड हो रहा है। देखिए मैं यहाँ पे एक नया टैब को ओपन कर ले रहा हूँ एंड यहाँ ट्रिपल डॉट पे क्लिक करता हूँ।
एंड फिर यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं कि जो Virtual Box का सेटअप फाइल है वो 105 एमबी का है। एंड ये जो इसका सेटअप फाइल है वो मेरे कंप्यूटर में डाउनलोड हो गया है। एंड इसके बाद हमें दूसरा जो काम करना था, हम लोग को Kali Linux का जो Virtual Box वाला आईएसओ इमेज है उसको डाउनलोड करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक और नया टैब को ओपन कर लेंगे। एंड यहाँ पे हम लोग लिख के सर्च करेंगे Kali Linux. तो जो मैं लिख के सर्च कर रहा हूँ वही सेम चीज आप लोग यहाँ पे लिख के सर्च कर लेंगे Kali Linux. तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने Kali Linux लिख के सर्च किया तो जो Kali Linux का ऑफिशियल वेबसाइट है H T T P S W W W dot Kali dot O R G यहाँ पे आ गया। एंड यहाँ पे आपको ये जो लिखा हुआ दिख रहा होगा Kali Linux penetration testing and ethical hacking Linux, तो आप लोग इसी पे क्लिक करके जो Kali Linux का ऑफिशियल वेबसाइट है उसको ओपन कर लेंगे। तो फिलहाल गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो Kali Linux का ऑफिशियल वेबसाइट है वो मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया। तो हमें क्या करना है, इसको डाउनलोड करना है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ नीचे डाउनलोड का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहीं इसी डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने इसके यहाँ डाउनलोड पे क्लिक किया तो जो Kali Linux का डाउनलोड पेज था वो मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया। एंड यहाँ पे आपको बोल रहा होगा चूज योर काली, मतलब कि आप लोग काली किस चीज में इंस्टॉल करना चाहते हैं। पहला दिख रहा होगा आपको इंस्टॉलर इमेज, मतलब ये डायरेक्ट आपके कंप्यूटर में रन होगा। एंड फिर उसके बाद दिख रहा है आपको वर्चुअल मशीन, मतलब ये आप वर्चुअल मशीन में इसको इंस्टॉल करके रन करेंगे। फिर नीचे आपको दिख रहा है आर्म के लिए, मतलब बेसिकली ये मतलब कि लो पावर कंप्यूटर जो होता है रास्पबेरी पाई उसके लिए। फिर आपको Kali Linux दिख जाएगा मोबाइल के लिए। फिर लाइव बूट है, मतलब कि पेन ड्राइव में इंस्टॉल करके रन कराने के लिए। तो बेसिकली हम लोग को जो Kali Linux को यूज करना है वो वर्चुअल मशीन में यूज करना है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसका वर्चुअल मशीन वाला वर्जन को डाउनलोड करेंगे। तो वर्चुअल मशीन वाला वर्जन को डाउनलोड करने के लिए आप सिंपल से यहाँ वर्चुअल मशीन पे क्लिक करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने वर्चुअल मशीन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको काफी सारा ऑप्शन मिल जाएगा। पहला आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये 64 बिट वालों के लिए और 32 बिट वालों के लिए। तो अगर आपको नहीं पता है कि आपका कंप्यूटर 64 बिट है या फिर 32 बिट, आपको उसी अकॉर्डिंग इसका वर्जन को डाउनलोड करना है। मतलब कि अगर आपका कंप्यूटर 64 बिट का होगा तो आप लोग 64 बिट वाला वर्जन को डाउनलोड करेंगे। एंड अगर आपका कंप्यूटर 32 बिट का हुआ तो 32 बिट वाला डाउनलोड करेंगे। एंड अगर आपको नहीं पता है कि आपका कंप्यूटर का बिट क्या है तो उसको पता करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ नीचे ये फाइल एक्सप्लोरर का आइकन दिख रहा है, तो आप लोग इसको यहाँ फाइल एक्सप्लोरर पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में फाइल एक्सप्लोरर ओपन हो गया। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे दिस पीसी का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ दिस पीसी पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद जो आपको ये कहीं भी खाली जो व्हाइट स्पेस दिख रहा है, आप लोग कहीं भी इसमें राइट क्लिक करेंगे अपने माउस से। तो जैसे आप लोग राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे तो जो आपका सिस्टम का अबाउट पेज था वो ओपन हो जाएगा। एंड आप लोग यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं कि सिस्टम टाइप में 64 bit operating system x sixty four based processor, it means जो ये मेरा कंप्यूटर है वो 64 बिट का है। एंड अगर आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखता है 32 bit operating system x eighty six based processor, तो इट मीन्स आपका जो कंप्यूटर है वो 32 बिट का। तो इस तरीके से आप लोग पता कर लेंगे कि आपका कंप्यूटर 64 बिट का है या फिर 32 बिट का, उसी अकॉर्डिंग डाउनलोड करेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि जो मेरा कंप्यूटर है वो मेरे को पता चल गया कि मेरा ये 64 बिट का है, तो फिलहाल मैं इसको मिनिमाइज कर दे रहा हूँ एंड फाइल एक्सप्लोरर को भी मिनिमाइज कर दे रहा हूँ। एंड देखिए मैं यहाँ पे आ गया वर्चुअल मशीन वाला जो पेज था, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना होगा मेरे को।
यहाँ पे देख सकते हैं ये जो प्री बिल्ट वर्चुअल मशीन वाला आ गया मेरे को पेज। अगर आप लोग इस प्री बिल्ट वर्चुअल मशीन वाला पेज पे नहीं आ रहे हैं तो डायरेक्ट आपको देखिए यहाँ पे बटन भी दिखेगा, तो आप लोग यहाँ प्री बिल्ट वीएम पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप लोग यहीं पे आ जाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर आपका 64 बिट होगा तो आप लोग यहाँ 64 बिट पे क्लिक कर लेंगे एंड अगर आपका कंप्यूटर 32 बिट है तो यहाँ 32 बिट वाले पे क्लिक करके इसको डाउनलोड करेंगे। तो गाइज मेरा कंप्यूटर 64 बिट का है तो इस वजह से मैं इसको 64 बिट पे क्लिक कर ले रहा हूँ। एंड यहाँ भी आपको काफी सारा ऑप्शन दिखेगा। यहाँ भी आपको ये दिख जाएगा VMware, virtual box, Hyper V और क्वेमू। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पहला आपको दिख रहा होगा मतलब कि अगर आपको जो Kali Linux है उसको वीएमवेयर में इंस्टॉल करना है, ये सारा मतलब कि एक वर्चुअल एनवायरनमेंट आपके लिए क्रिएट करेगा। वीएमवेयर भी सेम चीज है, बस ये सॉफ्टवेयर दूसरा है, और ये क्वेमू भी सेम चीज है और Virtual Box भी सेम चीज है। मतलब ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल करने में वर्चुअली सारा यही एनवायरनमेंट क्रिएट करता है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि हम लोग Kali Linux को Virtual Box में इंस्टॉल करेंगे। तो हम लोग यहाँ Virtual Box वाला वर्जन डाउनलोड करेंगे, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। एंड थोड़ा सा नीचे आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे और भी ऑप्शन दिखेंगे, बट इसमें आप लोग देख सकते हैं कि सारे में यहाँ वीकली लिखा हुआ, virtual box weekly, hyper V weekly, VMware weekly. ये जो सारा होता है वो अनटेस्टेड इमेज होता है, मतलब कि हर सप्ताह लॉन्च होता है इसका, मतलब Kali Linux का जो नया वर्जन निकलता है तो वो सारा अनटेस्टेड होता है। तो इस वजह से हम लोग क्या करेंगे कि जो ऊपर वाला है हम लोग इसको डाउनलोड करेंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे रिकमेंडेड भी लिखा हुआ है एंड ये रहा हम लोग का Virtual Box वाला, क्योंकि हम लोग इसको Virtual Box में रन करेंगे। तो आपको यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए काफी सारा ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आपको ये डाउनलोड का आइकन है, फिर आप टोरेंट के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट डाउनलोड करेंगे। तो डायरेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे ये डाउनलोड का आइकन दिख जाएगा, इसी आइकन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इस आइकन पे क्लिक कर दिया। एंड जैसे ही मैंने इस आइकन पे क्लिक किया तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मेरा Kali Linux का जो Virtual Box वाला आईएसओ इमेज था वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया। एंड जो इसका साइज है वो करीबन 3.1 जीबी का एंड ये मेरे कंप्यूटर में डाउनलोड हो रहा है। देखिए मैं यहाँ डाउनलोड हिस्ट्री में आ जा रहा हूँ एंड इसको एक बार यहाँ पे रिफ्रेश कर ले रहा हूँ तो आप लोग देख सकते हैं कि जो Kali Linux का आईएसओ इमेज है Virtual Box वाला वो मेरे कंप्यूटर में डाउनलोड हो रहा है एंड जो इसका साइज है वो 3.1 जीबी है। तो फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, इसको डाउनलोड को कैंसिल कर दे रहा हूँ। देखिए मैं कैंसिल करने के लिए ट्रिपल डॉट पे क्लिक किया एंड इसको यहाँ से कैंसिल कर दिया एंड इसको मैं यहाँ डिलीट फ्रॉम हिस्ट्री से भी हटा दिया। एंड इसको मैंने कैंसिल इस वजह से किया कि आप लोग यहाँ नीचे देख सकते हैं कि इसको मैंने ऑलरेडी अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके रखा है ताकि मैं आपको सारा प्रोसेस तुरंत करके दिखा सकूं, आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो जो हमें दो चीजों की जरूरत थी, एक तो था हमें Virtual Box चाहिए था, वो भी हमारे पास है, एंड जो दूसरा चीज चाहिए था हमें Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज, वो भी हमारे पास है। तो ये दोनों चीज हो गया। अब हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग अब Virtual Box को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे। एंड यहाँ पे गाइज मैं आपको एक चीज और बता दे रहा हूँ, कभी कभी क्या होगा कि जब आप इसको डाउनलोड में लगाएंगे तो आपका डाउनलोड नहीं होगा। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, मैं फिर से यहाँ गेट Kali Linux पे आ जा रहा हूँ एंड यहाँ Virtual Box वाले को डाउनलोड में यहाँ लगाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ डाउनलोड पे क्लिक किया एंड यहाँ मैं डाउनलोड हिस्ट्री में आया हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरा डाउनलोड हो जा रहा है एंड ये डाउनलोडिंग कंटिन्यू है। कभी कभी होता है क्या कि जब आप इसको डाउनलोड में लगाएंगे तो आपका डाउनलोड नहीं होगा एंड डाउनलोड नहीं होने का रीजन होगा क्या कि जो आपका विंडोज सिक्योरिटी है वो इसको ब्लॉक कर देगा या फिर जो भी आपका एंटीवायरस है उसको ये ब्लॉक कर देता है। तो आप लोग क्या करेंगे कि अपने एंटीवायरस को डिसेबल कर देंगे। ये विंडो का नया ड्रामा है और जो भी एंटीवायरस का कि इसको डाउनलोड नहीं होने देता है। यहाँ पे लिख देगा फेल्ड और वायरस डिटेक्टेड। तो अगर आपको ऐसा कहीं कोई इशू दिख रहा है तो आप लोग जो भी आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस है उसको अनइंस्टॉल कर देंगे और जो विंडो सिक्योरिटी है उसको डीएक्टिवेट कर देंगे। अगर आपको नहीं पता है कि हम लोग विंडो सिक्योरिटी को किस तरीके से डीएक्टिवेट करेंगे तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। फिलहाल देखिए मैं इसको यहाँ से कैंसिल कर दे रहा हूँ। एंड देखिए अगर आपका मतलब ये डाउनलोड होने में दिक्कत आ रहा है तो जो भी आपका मतलब एक्सटर्नली जो भी एंटीवायरस होगा उसको अनइंस्टॉल कर देंगे और विंडो सिक्योरिटी को भी ऑफ कर देंगे। देखिए मैं आपको विंडो सिक्योरिटी को ऑफ करने का तरीका बता दे रहा हूँ। आपको यहाँ पे ये नीचे एरो दिखेगा तो आप लोग इसको नीचे वाले एरो पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे ये जो आपको ब्लू कलर का आइकन दिख रहा है, जैसे आप इस पर लाएंगे तो आपको दिख जाएगा option Windows security action recommended. देखिए मैं पहले से ही इसको ऑफ करके रखा हूँ, कभी कभी ये नया ड्रामा क्रिएट कर देता है। तो आप लोग इस जो आइकन दिख रहा है विंडो सिक्योरिटी का, आप लोग इसी पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग इस पे क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में विंडो सिक्योरिटी ओपन हो गया। एंड उसके बाद आपको यहाँ सबसे ऊपर में दिख जाएगा इस होम्स के सेक्शन में वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन। तो आप लोग इसी वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन पे क्लिक करेंगे। एंड फिर नीचे आपको दिखेगा यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पे virus and threat protection setting, तो आप लोग इसको मैनेज सेटिंग पे क्लिक करेंगे। एंड जैसे मैनेज सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है रियल टाइम प्रोटेक्शन, इसको भी ऑफ कर देंगे। एंड फिर ये आपसे परमिशन मांगेगा। बेसिकली आपको ये स्क्रीन पे दिख नहीं रहा होगा, do want to allow this app to make change to your device, तो आप लोग इसको यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। इसी तरीके से आप लोग इसको सारे को ऑफ कर देंगे, डी वी ड्राइव प्रोटेक्शन जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है सारे को ऑफ कर देंगे। देखिए मैंने सारे को ऑफ करके रखा है। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ जो आपको सबसे नीचे ऑप्शन दिख रहा है एक्सक्लूजन का, तो आप लोग इसमें ऐड और रिमूव एक्सक्लूजन पे क्लिक करेंगे। एंड ये फिर से परमिशन मांग रहा है, बेसिकली स्क्रीन पे रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो आपको दिखेगा नहीं, तो आप लोग इसको यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। एंड यहाँ पे ऐड एंड एक्सक्लूजन का ऑप्शन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ ऐड एंड एक्सक्लूजन पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद इस फोल्डर पे क्लिक करेंगे। तो जैसे फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो आपको इधर काफी सारा ऑप्शन आ जाएगा, तो आप लोग इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड यहाँ दिस पीसी पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद जो आपका मतलब कि जिसमें आपका विंडो चल रहा है उसी को यहाँ पे चूज करेंगे। देखिए मेरा विंडो ये लोकल डिस्क सी में चल रहा है, किसी किसी में यहाँ पे विंडो सी लिखा हुआ रहता है, तो मतलब जो भी आपका सी ड्राइव होगा उसी पे लेफ्ट क्लिक करके सिलेक्ट कर लेंगे एंड सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करके इसको यहाँ पे इस तरीके से ऐड कर देंगे। अभी ये मेरा ऐड नहीं हुआ क्योंकि इसको मैंने पहले से ही ऐड करके रखा है। तो इस तरीके से अगर आपको मतलब ये डाउनलोड होने में दिक्कत आ रहा है तो आप लोग इस तरीके से इसको यहाँ पे ऐड कर लेंगे। फिलहाल ये देखिए मेरा पहले से ही एडेड था तो इस वजह से यहाँ पे ये नहीं आया। एंड उसके बाद आप लोग इसको यहाँ कट कर देंगे, तो मैं इसको यहाँ कट कर दे रहा हूँ। एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपको डाउनलोड करने में दिक्कत आ रहा है, यहाँ पे लिखता है फेल्ड वायरस डिटेक्टेड, तो इस तरीके से इसको यहाँ पे विंडोज सिक्योरिटी को ऑफ कर देंगे। एंड अगर आपके कंप्यूटर में कोई और दूसरा एंटीवायरस है तो सीधे जाके उसको अनइंस्टॉल कर देंगे कंट्रोल पैनल से। एंड फिर भी आपको अगर दिक्कत आ रहा है, आपका डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो आप लोग मेरे को Instagram पे कॉन्टैक्ट कर लेंगे। एंड ये देखिए ये मेरा Instagram आईडी है, तो आप लोग यहाँ पे आप लोग मेरे को मैसेज करेंगे तो मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। तो आप लोग चाहें तो मेरे को Instagram पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा है। तो फिलहाल हमें दो चीजों की जरूरत थी, पहले मैं इसको यहाँ से हटा दे रहा हूँ डिलीट फ्रॉम हिस्ट्री करके। तो फिलहाल हमें दो चीजों की जरूरत थी, एक तो Virtual Box का एंड दूसरा जो हमें चाहिए था वो Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज चाहिए था, तो दोनों हमारे पास है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको बारी बारी से इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि Virtual Box को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे। तो Virtual Box को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे ये Virtual Box के सामने जो हमारा डाउनलोड हुआ है, आपको ये ट्रिपल डॉट दिख रहा होगा, तो आप लोग ट्रिपल डॉट पे क्लिक करेंगे एंड इसको शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग इसको यहाँ शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो आपका ये फाइल एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे ये डाउनलोड का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा, जो हमने सेटअप फाइल डाउनलोड किया था Virtual Box का वो भी दिख जाएगा, एंड जो हमने Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज डाउनलोड किया था वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो अब हमें क्या करना है कि Virtual Box को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। तो Virtual Box को इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे ये जो Virtual Box का सेटअप फाइल है, आप लोग इस पर डबल लेफ्ट क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग इस पर डबल लेफ्ट क्लिक करेंगे तो बेसिकली ये आपसे परमिशन मांगेगा, do you want to allow this app to make change to your device. Basically ये स्क्रीन पे रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो ये आपको नहीं दिखेगा। तो आप लोग इसको यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ पे इसको यस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख देगा preparing to install, welcome to Oracle VM virtual box 7.0.18 setup wizard. तो आप लोग इसको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद ये बोलेगा कस्टम सेटअप, तो आप लोग इसको भी यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड फिर यहाँ पे ये बोलेगा वार्निंग नेटवर्क इंटरफेस, तो आप लोग इसको भी यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। फिर ये बोल रहा है missing dependency Python core Win thirty two API, तो आप लोग इसको भी यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। एंड उसके बाद ये लास्ट स्टेप है रेडी टू इंस्टॉल, तो आप लोग इसको यहाँ इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो गाइज आप लोग देख सकते हैं कि जो Virtual Box था वो मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो रहा है एंड ये आपके कंप्यूटर में 10 से 15 सेकंड का टाइम लेगा इंस्टॉल होने में, तो आप लोग यहाँ 10 से 15 सेकंड का वेट कर लेंगे। एंड फाइनली गाइज आप लोग देख सकते हैं कि Virtual Box मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो गया है एंड इसने यहाँ पे लिख भी दिया Oracle VM virtual box 7.0.18 installation is complete. तो उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसको यहाँ फिनिश पे क्लिक कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं इसको मैंने यहाँ फिनिश पे क्लिक कर दिया क्योंकि ये मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो चुका है। फिलहाल आप लोग फाइल एक्सप्लोरर को मिनिमाइज कर देंगे एंड देख सकते हैं कि Virtual Box मेरे कंप्यूटर में ऑटोमेटिकली ओपन हो गया है। तो मैं इसको यहाँ से कट कर दे रहा हूँ एंड ये जो मेरा गूगल क्रोम है उसको भी मिनिमाइज कर रहा हूँ एंड आप लोग यहाँ पे रिफ्रेश कर लेंगे। तो जैसे आप लोग रिफ्रेश करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि जो इसका Virtual Box का शॉर्टकट की है वो आपको यहाँ डेस्कटॉप आइकन पे दिख जाएगा, मतलब यहाँ पे आ जाएगा। एंड अगर इसका ये जो शॉर्टकट की है अगर आपके कंप्यूटर में यहाँ फ्रंट स्क्रीन पे नहीं आया है तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि सर्च पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप लोग Virtual Box लिख के सर्च करेंगे जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे आप वर्चुअल यहाँ पे लिखेंगे तो आपको यहाँ पे वर्चुअल दिख जाएगा ओरेकल वीएम Virtual Box. तो आप लोग इस तरीके से भी इस पे क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो Virtual Box था वो मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया है। तो जो हमारा पहला काम था Virtual Box को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके इंस्टॉल करना वो हो गया। एंड उसके बाद जो हमारा दूसरा काम है कि Virtual Box के अंदर Kali Linux को इंस्टॉल करना, अब हम लोग वो करेंगे। तो इसको करने के लिए सबसे पहले आप लोग अब यहाँ पे क्या करेंगे कि जो आपका Virtual Box है इसको मिनिमाइज कर देंगे एंड फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं गाइज ये जो मेरा फाइल एक्सप्लोरर है वो ओपन हो गया एंड आप लोग यहाँ डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करके डाउनलोड सेक्शन में आ जाएंगे। तो जो आपका Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज डाउनलोड हुआ वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले जो ये जो आपका Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज है इसको आपको एक्सट्रैक्ट करना होगा। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आप लोग इस पे एक बार लेफ्ट क्लिक करेंगे एंड उसके बाद राइट क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ राइट क्लिक करेंगे तो आपको एक्सट्रैक्ट करने का ऑप्शन दिखेगा। देखिए यहाँ पे विनरार का ऑप्शन दिखेगा एंड आप लोग यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हेयर पे क्लिक करेंगे। जैसे विनरार पे लाएंगे एंड यहाँ एक्सट्रैक्ट हेयर पे क्लिक करेंगे तो आपका ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। एंड मैं आपको एक चीज और बता दे रहा हूँ कि अगर आपको यहाँ पे विनरार का ऑप्शन नहीं दे रहा है तो it means आपका कंप्यूटर में विनरार डाउनलोडेड नहीं है। तो अगर आपके कंप्यूटर में विनरार डाउनलोडेड नहीं है तो आप लोग ये विनरार को डाउनलोड कर लेंगे। बेसिकली ये दो एमबी का ही सॉफ्टवेयर है एंड ये हमें किसी भी फाइल को एक्सट्रैक्ट करने में हेल्प करता है। तो अगर आपके कंप्यूटर में नहीं है तो इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हूँ कि हम लोग किस तरीके से अपने कंप्यूटर में विनरार को डाउनलोड करेंगे एंड फिर उसको इंस्टॉल करेंगे। तो आप लोग इसको अगर आप में ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है इस तरीके से एक्सट्रैक्ट करने का, तो आप लोग विनरार को डाउनलोड कर लेंगे सबसे पहले, तभी आपका ये ऑप्शन आएगा एक्सट्रैक्ट करने का इस तरीके का प्रोसेस। तो गाइज मैं क्या कर रहा हूँ, इसको एक्सट्रैक्ट कर ले रहा हूँ। तो इसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप लोग इस पर लेफ्ट क्लिक करेंगे एंड उसके बाद राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ये ऑप्शन दिख जाएगा विनरार का। तो जैसे आप लोग यहाँ विनरार पे आएंगे एंड एक चीज मैं आपको और बता दे रहा हूँ, ये मेरा विंडो इलेवन का कंप्यूटर है तो इसमें ये कुछ ऐसा प्रोसेस है। अगर आप Windows seven, eight, ten, eleven use कर रहे हैं तो उसमें भी आपको प्रोसेस सिमिलर है, थोड़ा सा ध्यान देंगे बस। तो आप लोग यहाँ विनरार पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिख जाएगा एक्सट्रैक्ट हेयर। तो आप लोग इसको यहाँ एक्सट्रैक्ट हेयर पे क्लिक कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो ये Kali Linux का Virtual Box वाला आईएसओ इमेज था वो एक्सट्रैक्ट हो रहा है एंड इसको एक्सट्रैक्ट होने में एक से दो मिनट का टाइम लगेगा। तो आप लोग यहाँ पे एक से दो मिनट का इंतजार कर लेंगे। तो गाइज अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मेरा एक्सट्रैक्शन का प्रोसेस था वो 100% कंप्लीट हो गया एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक नया फाइल एक्सट्रैक्ट होकर रेडी हो गया ये Kali Linux का। आप लोग ये ऊपर वाला फाइल देखेंगे तो ये करीबन तीन जीबी का। देखिए मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ एंड यहाँ इसके प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ तो जो आपको ये फाइल साइज आपको दिख जाएगा three point eight G B. And फिलहाल मैं इसको कट कर रहा हूँ एंड जो ये एक्सट्रैक्टेड फाइल है अगर मैं इस पर देखिए राइट क्लिक करता हूँ एंड प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ तो ये तेरह जीबी का, मतलब ये जो एक्सट्रैक्ट होने के बाद इसका जो साइज है वो तेरह जीबी का हो गया। एंड मैं अगर इसको ओपन करता हूं तो आप लोग देख सकते हैं इसमें दो फाइल है, एक ब्लू कलर में है और एक ये ऑरेंज कलर में है। तो जब आप इसको Virtual Box में ओपन करेंगे तो आपको सिर्फ ब्लू कलर वाला दिखेगा, ये ऑरेंज कलर वाला नहीं दिखेगा। तो आप लोग इसको यहाँ से इस तरीके से बैक ले लेंगे एंड फिलहाल इसको फाइल एक्सप्लोरर को मिनिमाइज कर देंगे एंड आप लोग अपने Virtual Box में आ जाएंगे। तो देख सकते हैं कि मैं यहाँ Virtual Box में आ गया हूँ। एंड अब हमें क्या करना है कि इस जो हमने फाइल को एक्सट्रैक्ट किया है हम लोग इसी को Virtual Box में यूज करेंगे। तो इसको Virtual Box में यूज करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे ऐड का बटन दिखेगा तो आप लोग इसी ऐड पे क्लिक करेंगे। एंड कभी-कभी ऐसा भी होगा कि जो आपको ये ऐड का बटन है यहाँ पे नहीं दिख के ये आपको इधर थोड़ा सा लेफ्ट साइड में दिखेगा, तो आप लोग उधर भी क्लिक कर सकते हैं। या फिर अगर आपको यहाँ पे ऐड का बटन नहीं दिख रहा तो आप लोग यहाँ मशीन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऐड का बटन दिख जाएगा। तो आप लोग इस तरीके से भी ऐड के बटन पे क्लिक करेंगे। अगर आपको ये जो ऐड का बटन है यहाँ पे नहीं दिख रहा तो इस कंडीशन में मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप लोग सिंपल से क्या करेंगे कि इस ऐड के बटन पे क्लिक कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे मैंने ऐड के बटन पे क्लिक किया तो ये जो मेरा फाइल एक्सप्लोरर है वो ओपन हो गया एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि जो आपका डाउनलोड सेक्शन था कि जहाँ पे आपने फाइल को डाउनलोड किया था एंड एक्सट्रैक्ट किया था, तो उसी डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा एक्सट्रैक्टेड फाइल है अभी सिर्फ वो आपको वही दिखेगा। जो Kali Linux का Virtual Box का आईएसओ इमेज था जो हमने तीन जीबी वाला डाउनलोड किया था वो भी नहीं दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, और जो Virtual Box का हमने सेटअप फाइल डाउनलोड किया था वो भी आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा। यहाँ पे सिर्फ आपको जो एक्सट्रैक्टेड फाइल है वो दिखेगा। तो आप लोग को जैसे ही आप लोग यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा Kali Linux का जो Virtual Box का एक्सट्रैक्टेड फाइल है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप लोग इसी पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे। तो जैसे ही आप लोग इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे मैंने आपको उस टाइम दो दिखाया था, एक ब्लू वाला एंड एक ऑरेंज वाला आइकन। तो अभी आपको सिर्फ यहाँ पे ब्लू वाला ही आइकन दिखेगा, ऑरेंज वाला भी नहीं दिखेगा। तो आप सिंपल से इस ब्लू वाले आइकन पे क्लिक करके इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद आप लोग यहाँ इसको ओपन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग इसको यहाँ ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपका वो यहाँ पे इस तरीके से ऐड हो जाएगा। देखिए मैं फाइल एक्सप्लोरर में फिर से आता हूँ एंड यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ तो अभी आपको यहाँ पे सारा दिखेगा। बट जैसे ही आप इसको Virtual Box के थ्रू ओपन करेंगे तो जो Kali Linux के अंदर ये जो ब्लू वाला फाइल है सिर्फ आपको यही दिखेगा। तो मैं यहाँ पे आ जा रहा हूँ Virtual Box में, तो आप लोग इसी तरीके से इसको यहाँ पे ऐड कर लेंगे। Kali Linux का जो भी आपका जनरल सेटिंग है वो सारा कुछ सिस्टम जो भी सेटिंग है वो इसी तरीके से आपका यहाँ पे आ जाएगा। एंड यहाँ पे आपको ये बता रहा है कि जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है और फिर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये आपका कितना रैम कंज्यूम करेगा, कितना प्रोसेसर कंज्यूम करेगा, वो सारा डिटेल है। एंड यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन दिखेगा। डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे यूजर नेम दिख रहा है। यूजर नेम में आपका ये यूजर नेम काली है, मतलब कि जब आप इसको स्टार्ट करेंगे तो जो आपका बाय डिफॉल्ट यूजर नेम है वो काली है एंड जो आपका पासवर्ड है वो भी काली है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ होगा यूजर नेम में भी K L I and password में भी K A L I and सारा स्मॉल में है। तो आप लोग जब लॉगिन करेंगे इसको स्टार्ट होगा आपका Virtual Box में तो सारा आप लोग स्मॉल में ही लिखेंगे तभी आपका ये लॉगिन होगा, अदरवाइज फिर आपका ये लॉगिन नहीं होगा। एंड आपको इसमें मैं कुछ इसका जो सेटिंग है उसमें चेंज करने का मैं बता दे रहा हूँ। तो आप लोग इस बार ये जो Kali Linux जो है दो हज़ार चौबीस point two virtual box A M D sixty four, आप लोग इस पर एक बार लेफ्ट क्लिक कर लेंगे एंड उसके बाद फिर आप लोग इसके यहाँ सेटिंग पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका ये जनरल सेटिंग है, उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे सिस्टम सेटिंग में आएंगे। तो सिस्टम सेटिंग में आने के बाद आपको ये पूछ रहा है बेस मेमोरी, मतलब ये आपका कितना रैम को यूज करेगा। तो फिलहाल जो ये मेरा कंप्यूटर है उसमें सोलह जीबी रैम है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये लिखे हुए सोलह हजार तीन सौ चौरासी एम बी, मतलब कि एक जीबी रैम में एक हजार चौबीस एम बी होता, तो ये मेरे जो कंप्यूटर है इसमें सोलह जीबी रैम है, तो इस वजह से आपको यहाँ पे सोलह हजार तीन सौ चौरासी एम बी दिखा रहा है। अगर आपके कंप्यूटर में आठ जीबी रैम होगा तो समथिंग आपको यहाँ पे आठ हजार समथिंग दिखाएगा। अगर आपके कंप्यूटर में चार जीबी रैम होगा तो चार हजार समथिंग एम बी दिखाएगा। तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको इसको बेस मेमोरी प्रोवाइड करना है, जो इसका बाय डिफॉल्ट है। ये देखिए यहाँ पे ये मेरा दो जीबी रैम को यूज कर रहा है। अगर आप लोग यहाँ पे बेस मेमोरी देखेंगे, बेस मेमोरी बेसिकली रैम होता है, तो ये क्या कर रहा है, जो मेरा बेस मेमोरी है दो हजार अड़तालीस एमबी को यूज कर रहा है, मतलब मेरा दो जीबी रैम को ये यूज करेगा इसको Virtual Box में Kali Linux को रन करने के लिए। तो आप चाहें तो इसको बढ़ा भी सकते हैं, ये बाय डिफॉल्ट सेटिंग है। तो आप लोग यहाँ सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे एंड अगर आपके कंप्यूटर में मतलब जितना भी रैम होगा उसका आधा इसको प्रोवाइड करेंगे। तो देखिए ये मेरे कंप्यूटर में सोलह हजार तीन सौ चौरासी एम बी रैम है, सोलह जीबी रैम है, तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको आठ जीबी प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। तो देखिए इसको यहाँ से बेस मेमोरी पे जो ब्लू वाला आइकन है इसको क्लिक करके इसको आगे बढ़ाते आएंगे एंड देखिए ये मेरा आठ हज़ार एक सौ बानवे एम बी पे आ गया, मतलब कि ये जो मेरा है आठ हज़ार एक सौ बानवे एम बी मतलब आठ जी बी रैम को कंज्यूम करेगा जब ये रन होगा। इससे होगा क्या कि मतलब जितना ज़्यादा इसको रैम प्रोवाइड करेंगे वो उतना बेटर तरीके से काम करेगा। एंड ऐसा नहीं कर देंगे कि आपके कंप्यूटर में मतलब कि सोलह जीबी रैम है तो पूरा सोलह जीबी ही प्रोवाइड कर देंगे। अगर आप लोग पूरा सोलह जीबी रैम प्रोवाइड कर देंगे, मतलब जितना भी आपके कंप्यूटर में रैम है, तो आपका जो होस्ट मशीन है विंडो उसको चलने में दिक्कत होगा। इसलिए जितना भी आपके कंप्यूटर में रैम है उसके आधा इसको प्रोवाइड कर देंगे ताकि आपका Kali Linux अच्छे से यहाँ पे वर्क कर सके। तो इसी वजह से जितना भी रैम है उसका आधा प्रोवाइड करेंगे। मेरा सोलह जीबी है तो मैं इसको आठ जीबी प्रोवाइड किया। अगर आपके कंप्यूटर में आठ जीबी रैम है तो चार जीबी प्रोवाइड करेंगे एंड अगर आपके कंप्यूटर में चार ही जीबी रैम है तो दो जीबी पे ही रहने देंगे, जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग है। तो इस तरीके से आप अपने रैम में सेटिंग कर लेंगे। यहाँ सिस्टम पे क्लिक करेंगे एंड ये मदरबोर्ड के ऑप्शन पे दिख जाएगा रैम का सेटिंग। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसेसर का ऑप्शन दिखेगा, तो आप लोग प्रोसेसर में भी यही सेम काम करेंगे। प्रोसेसर में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो प्रोसेसर है वो आठ सीपीयू का है एंड फिलहाल जो इसको रन करने के लिए मेरा सीपीयू जो असाइन किया गया है, दो ही सीपीयू असाइन किया गया। देखिए मैं इसको यहाँ से करता हूँ एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि प्रोसेसर में इसको मेरा दो ही सीपीयू असाइन किया गया है। तो जितना भी आपका पावर का प्रोसेसर होगा, मतलब जितना भी कोर का सीपीयू होगा, उसके आधा आप लोग इसको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये जो मेरा सीपीयू आठ सीपीयू का है तो मैं इसको यहाँ पे चार पे लाके छोड़ दे रहा हूँ। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो जैसे है उसको वैसे ही रहने देंगे एंड इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे। बस आपको ये प्रोसेसर को आधा प्रोवाइड करना है और जो आपका रैम है वो रैम भी आधा प्रोवाइड कर देंगे एंड बाकी इसमें कोई सेटिंग में कुछ गड़बड़ नहीं करेंगे, जो जैसे है उसको वैसे ही रहने देंगे। एंड उसके बाद इसको यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप लोग इसको यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरा बेस मेमोरी है वो आठ हज़ार एक सौ बानवे एम बी हो गया, मतलब कि आठ जीबी रैम ये मेरा यूज करेगा एंड जो मेरा प्रोसेसर है वो चार कोर को यूज करेगा। तो जितना भी आपका रैम और प्रोसेसर है उसका आधा इसको यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे ताकि आपका ये यहाँ पे अच्छे से वर्क करे। एंड जब फिर आपका ये स्टार्ट करेंगे तो लॉगिन डिटेल में आपका जो यूजर नेम है वो भी काली होगा एंड पासवर्ड भी काली होगा एंड सारा स्मॉल लेटर में, तो आप लोग वही एंटर कर देंगे। एंड अब हम लोग सिंपल से इसको क्या करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। तो इसको स्टार्ट करने के लिए आप इस बार जो Kali Linux है इस पे यहाँ एक बार लेफ्ट क्लिक कर लेंगे एंड उसके बाद आप लोग इसको यहाँ स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इसने लिख दिया पावरिंग वीएम अप, मतलब कि जो Virtual Box में जो Kali Linux का आईएसओ इमेज है Virtual Box वाला, उसको ये ओपन कर रहा है, मतलब रन कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे Virtual Box का लोगो भी आ गया एंड आपको यहाँ पे लिखा हुआ भी दिख रहा होगा Kali Linux. फिलहाल मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ एंड यहाँ पे देख सकते हैं आपको तीन सेकंड के अंदर जो सबसे ऊपर वाला था काली जीएनयू लिनक्स, उस पर इंटर बटन दबाना था। अगर आप तीन सेकंड के अंदर इंटर बटन नहीं दबाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसी पर दब जाएगा। मतलब अगर आप लोग इंटर बटन दबाते हैं या नहीं दबाते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एंड आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरे कंप्यूटर में Virtual Box में Kali Linux स्टार्ट हो रहा है। एंड आप लोग इसको यहाँ पे देख सकते हैं इसका लोगो यहाँ पे आ गया। मैं क्या कर रहा हूँ, इसको थोड़ा सा यहाँ से ऊपर कर ले रहा हूँ एंड इसको यहाँ से कट कर रहा हूँ एंड इसको यहाँ पे क्लिक करके इसको फुल स्क्रीन में कर ले रहा हूँ। एंड ये मेरे कंप्यूटर में लोड हो रहा है, तो देखिए ये मेरे कंप्यूटर में लोड भी हो गया। एंड ये आपसे बाय डिफॉल्ट जो लॉगिन आईडी था और पासवर्ड था वो मांगेगा। तो देखिए मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज कर रहा हूँ एंड यहाँ पे आपका जो बाय डिफॉल्ट लॉगिन आईडी है काली एंड पासवर्ड भी काली है लिखा हुआ है एंड सारा स्मॉल में है, तो वही सेम चीज आप लोग यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ काली स्मॉल में एंड पासवर्ड में भी आप लोग यहाँ पे काली लिख देंगे एंड आप लोग इसको यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे एंड सारा स्मॉल में ही लिखेंगे तभी आपका ये होगा। तो देख सकते हैं ये मेरा ओपन हो रहा है।
गाइस थोड़ा सा वेट करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि जो Kali Linux है वो मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया Virtual Box में। एंड फिलहाल अभी देखेंगे तो ये अभी छोटा स्क्रीन में। अगर आपको इसको फुल स्क्रीन में करना है तो आप लोग इसको फुल स्क्रीन में करने के लिए क्या करेंगे कि आपके कीबोर्ड में दो बटन होगा, कंट्रोल बटन, एक लेफ्ट साइड एंड दूसरा बटन होगा राइट साइड। तो आप लोग अपने कीबोर्ड में जो राइट साइड में कंट्रोल की है उसको दबाएंगे एंड एफ बटन को एक साथ दबाएंगे, राइट कंट्रोल की और एफ बटन। तो जैसे आप लोग राइट कंट्रोल की और एफ बटन को एक साथ दबाएंगे तो आपका ये फुल स्क्रीन में आ जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो मेरा Kali Linux था वो Virtual Box में फुल स्क्रीन में हो गया। एंड अब आपको यहाँ पे जो करना है वो कर सकते हैं। फिलहाल देखिए अगर आपको टर्मिनल ओपन करना है तो आप लोग यहाँ पे ये टर्मिनल के आइकन पे क्लिक करके इस तरीके से टर्मिनल को ओपन कर लेंगे। एंड सबसे पहले क्या करेंगे कि जो आपका Kali Linux है उसको अपडेट कर लेंगे। तो अपडेट करने का कमांड मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखेंगे sudo apt dash get update and उसके बाद आप लोग कीबोर्ड से इंटर बटन दबा देंगे तो आपसे ये पासवर्ड मांगेगा। तो जो इसका बाय डिफॉल्ट जो पासवर्ड है वो मैंने आपको बता दिया था कि इसका जो बाय डिफॉल्ट पासवर्ड है वो काली ही है। तो आप लोग इसको यहाँ पे काली लिख देंगे। एंड यहाँ पे आपको जो भी आप पासवर्ड लिखेंगे वो आपको पासवर्ड दिखेगा नहीं, तो जो भी आपका पासवर्ड है वो पासवर्ड एंटर कर देंगे। एंड उसके बाद कीबोर्ड से एंटर बटन दबा देंगे तो देख सकते हैं कि जो इसका अपडेटिंग का प्रोसेस है वो यहाँ पे हो रहा है। एंड इसको होने में ना एक, एक मिनट का टाइम लगेगा, तो आप लोग इसको यहाँ पे एक मिनट का इंतजार कर लेंगे। कुछ ये उन्नीस एम बी का फाइल को डाउनलोड कर रहा है। तो गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसको होने में एक मिनट का टाइम लगेगा, तो आप लोग यहाँ पे एक मिनट का इंतजार कर लेंगे। एंड उसके बाद क्या होगा कि जो आपका ये जो मैंने यहाँ पे कमांड लिखा था sudo apt dash get update, ये एक से दो मिनट का टाइम लगेगा। एंड एक से दो मिनट बाद जो इसका अपडेटिंग का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो इसका अपडेटिंग का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, इसको अपग्रेड करना है। मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको बड़ा करके दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोग को इसको यहाँ पे क्लियर दिख जाए। मैं थोड़ा सा इसको जूम इन कर ले रहा हूँ ताकि आपको स्क्रीन अच्छे से दिख जाए। देखिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पे लिखेंगे sudo apt dash get update। तो ये जो आपका प्रोसेस है इसको होने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। तो जब आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा दो तीन मिनट के बाद, तो उसके बाद आप लोग को यहाँ पे फिर से यहाँ पे कमांड एंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे कमांड लिखेंगे sudo apt dash get dist d I S T dash upgrade. And जो ये प्रोसेस है इसको कंप्लीट होने में गाइज आपको आधे घंटे का भी टाइम लग सकता है। तो जैसे आप लोग इसको यहाँ पे ये कमांड देंगे तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिख दिया रीडिंग बिल्डिंग पैकेज। एंड यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दे देगा आफ्टर this operation जो आपका 510 एमबी का जो एडिशनल डिस्क स्पेस को यूज करेगा। एंड हो सकता है कि आपका यहाँ पे ये एक जीबी तक आपका डेटा को भी ये यूज करे, इंटरनेट डेटा, इसको अपग्रेड करने के लिए। तो आप लोग इसको यहाँ पे वाई लिख देंगे। यहाँ पे पूछ रहा है आपसे do you want to continue, Y और एन, मतलब यस और नो। तो अगर आपको हाँ करना है तो यहाँ पे वाई लिख देंगे एंड कीबोर्ड से एंटर बटन दबा देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसका अपडेटिंग का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया है। एंड इसको जो कंप्लीट होने में देख सकते हैं यहाँ पे कितना नौ मिनट का टाइम लिख रहा है, मतलब पहले नौ मिनट लगेगा इसको जो भी इसका फाइल है उसको डाउनलोड करने में। एंड फिर इसमें आधा घंटा लग जाएगा, आधा घंटा या चालीस मिनट इसको अपग्रेड करने में। तो फिलहाल क्या मैं क्या कर रहा हूँ, इस प्रोसेस को कट कर दे रहा हूँ क्योंकि ये काफी लंबा प्रोसेस है। तो मैं इसको यहाँ से इस तरीके से मिनिमाइज कर दे रहा हूँ, होने दे रहा हूँ।
एंड यहाँ पे आपको बहुत सारा टूल मिल जाएगा। तो जैसे आप लोग इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सारे टूल मिल जाएंगे इन्फॉर्मेशन गैदरिंग करने के लिए, फिर पासवर्ड अटैक करने के लिए भी आपको यहाँ पे काफी सारा टूल मिल जाएगा, जॉन the ripper. फिर आपको वायरलेस अटैक के लिए भी काफी सारा टूल मिल जाएगा, मीन्स वाईफाई हैक करने के लिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं रिवर है, वाईफाई लाइट है, और भी बहुत सारे आपको यहाँ पे जो करना है, फॉरेंसिक करना है, बग बाउंटी करना है, cybersecurity के बारे में सीखना है, hacking सीखना है, आप लोग यहाँ पे सारे कुछ का प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको सारा प्री इंस्टॉल टूल मिल जाएगा। एंड अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा में इसमें इंस्टॉल करना है तो वो सारा कुछ आप कर सकते हैं। एंड जो भी अगर आपको टर्मिनल पे वर्क करना है तो आपका यहाँ पे ये टर्मिनल है, आप लोग इस तरीके से यहाँ टर्मिनल पे क्लिक करेंगे, आपका ये टर्मिनल ओपन हो जाएगा। तो मैं फिलहाल टर्मिनल को कट कर दे रहा हूँ। एंड अगर आपको इसको फिर से छोटा स्क्रीन में करना है तो आप लोग फिर से यहाँ पे क्या करेंगे कि राइट कंट्रोल की और एफ बटन दबाएंगे तो आपका देखिए ये छोटा स्क्रीन में आ जाएगा। मतलब ये देख सकते हैं ये छोटा स्क्रीन में हो गया। तो आप चाहें तो मिनिमाइज करके आप लोग इस तरीके से विंडो भी यूज कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आया हुआ है। तो अगर आप चाहें कि अगर आपको विंडो यूज करना है तो आप विंडो भी यूज कर सकते हैं एंड उसी टाइम Kali Linux को भी यूज कर सकते हैं। यहाँ देखिए अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये देख सकते हैं ये मेरा Kali Linux भी यहाँ पे ओपन हो गया। तो अगर आप चाहें तो दोनों को एक साथ भी यूज कर सकते हैं। एंड ये देखिए अगर मैं टर्मिनल पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरा जो अपडेटिंग का प्रोसेस है वो हो रहा है एंड इसको होने में आधा से एक घंटा का टाइम भी लग सकता है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि जैसे अगर आप लोग Kali Linux को Virtual Box में इंस्टॉल करते हैं तो इस तरीके से अपडेट कर लेंगे एंड उसके बाद अपग्रेड कर लेंगे, तभी इसको यूज करेंगे ताकि ये प्रॉपर वर्क करे। फिलहाल मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज करता हूँ एंड आपको जो करना है इसमें आपको सारा टूल मिल जाएंगे। एंड अगर आपको इसको बंद करना है तो आपको यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ पे पावर ऑफ का आइकन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको शट डाउन का ऑप्शन मिल जाएगा, रीस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर आपको बंद करना तो यहाँ शट डाउन पे क्लिक करके बंद कर लेंगे। फिलहाल मैं बंद नहीं कर रहा हूँ, इसको यहाँ कैंसिल पे क्लिक कर दे रहा हूँ। एंड अगर आपको बंद करने के बाद आपको अगर इसको दोबारा यूज करना तो सिंपल सी क्या करेंगे कि Virtual Box में आ जाएंगे एंड यहाँ जो आपको ये Kali Linux दिख रहा है आप लोग इसी पे क्लिक करेंगे एंड इसको यहाँ स्टार्ट का ये जो बटन है फिलहाल अभी आपको यहाँ पे स्टार्ट नहीं दिखेगा क्योंकि ये Kali Linux मेरे कंप्यूटर में चल रहा है। आपको यहाँ पे शो का बटन दिख रहा है, मतलब ये आपको दिखाएगा। तो आपको यहाँ पे ये स्टार्ट का बटन दिख जाएगा अगर आप अपने कंप्यूटर में इसको बंद कर देंगे तो। तो आप लोग यही स्टार्ट पे दोबारा पे क्लिक करेंगे एंड फिर आपका ये दोबारा स्टार्ट हो जाएगा इसी तरीके से जिस तरीके से ये अभी मेरे कंप्यूटर में चल रहा है। तो गाइज इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया कि हम लोग किस तरीके से Kali Linux को Virtual Box में इंस्टॉल करेंगे, वो भी अपने किसी भी विंडो के कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूं एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।